हाई फ्रेंड्स वेलकम बेक तो माई चैनल फ्रेंड चलिए आज हम बनाते हैं दो तरह की कोफी पहले हम बनाएंगे कोल्ड ब्रू उसके बाद बनाएंगे हम कोल्ड कोफी विद आइस क्रेम इनको बनाना बहुत आसान है और गर्मियों में तो इनको मजा ही अलग होता है तो चलिए बनाते हैं दोस्तों पहले हम बनाएंगे कोल्ड ब्रू उसके लिए हम लेंगे एक चमच कॉफी एक चमच पिशीवी चीनी आप चीनी नॉर्मल भी यूज कर सकते हैं उसके बाद हम डालेंगे आधा का फ्रेंडा पानी अब हम इसको ब्लेंडर से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें अच्छे से जाग आ जाएं दोस्तों देखिए अब यह इसमें कितना अच्छे सा जाग आ गया है अब हम एक ग्लास लेंगे और इसको लगबग आदे से ज्यादा आइस क्यूब से भर लेंगे अब हम इसमें अपनी मिक्स किवी कॉफ़ी लग भग तीन चौथाइइ भर लेंगे उसके बार दोस्तों आब इसमें अपनी हिसाब से दूद डाल लेंगे किसी को ज्यादाた बस दूद पसंद होता है किसी को कम दूद पसंद होता है तो आप दूद अपने हिसाब से डाल लेना और इसको एक श्ट्रो के साहरे हल्का सा मिक्स कर लेना यह देखे दोस्तों हमारी कोल्ड बूद बनकर रेडी है अब आप इसको उपर से चोकलेट सोट से गार्नीश कर सकते हैं दोस्तों इसके बाद हम बनाएंगे कोल्ड कोफी बिद आइसक्रीम अब हम उसके लिए लेंगे एक स्कूप बनिल आइसक्रीम एक चमच कोफी एक चमच पिशीवी चीनी अब हम इसमें डालेंगे दूद और इसको अच्छे से ब्लेंडर से मिक्स कर लें अभी देखे दोस्तों हमारी कोल्ड कोफी तैयार है अब हम एक गिलास में लगवक आधे से ज्यादा आइसक्यूब बर लेंगे और इसमें हम अपनी मिक्स क्यूवी कोफी डालेंगे इसको गार्निस करने के लिए लगवक एक स्कूव आईसक्रीम लेंगे और उसके उपर से चोकलेट सोच से गार्निस कर दे अभी हमारी कोफी पीदा इसक्रीम तैयार है अब यह देखिए दोस्तों हमारी कितने आसानी से दोनों कोफी बन गई आप इनको ठंड़ा ठंडा सर्प करें और इंजोई करें अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो लाइक करें शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें थैंक यू झाल